ओम नमः शिवाय। दोस्तों, मेष राशि वाले जातकों का इस चैनल पे स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं मेष राशि का साल 2021 में अप्रैल और मई का महीना किस प्रकार जाने वाला है। इन दोनों महीनों की समयावधि में ग्रहों के अनुसार किस प्रकार की स्थितियों का निर्माण मेष राशि वाले जातकों के जीवन में होने जा रहा है, इस वीडियो में आप जानेंगे। इन दोनों महीनों में आपके जीवन में कौन सी बड़ी खुशखबरी देखने के लिए मिलने जा रही है और कहां पर आपको सावधानी बरतने की आवश्यकता रहने वाली है, इस वीडियो में हम आपको सटीक जानकारी देंगे। तो यदि आप मेष राशि के जातक हैं तो इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखें। इस वीडियो के दौरान हम आपके जीवन में आपके जीवन के हर पहलू को बताने का प्रयास करने जा रहे हैं, जिसमें आपका कैरियर और व्यावसायिक जीवन, आर्थिक जीवन, पारिवारिक जीवन, प्रेम संबंध, स्वास्थ्य, एजुकेशन लाइफ और मेष राशि के लिए कुछ खास उपाय। तो उपाय के दौरान हम मेष राशि की कुछ कमियों के बारे में भी आपको जानकारी देंगे। तो यह राशिफल आपकी चंद्र राशि के ऊपर आधारित है, तो आप इसे इसी आधार पर देखें। और यह राशिफल मेष राशि वाले जातकों के लिए ही बनाया गया है। इस राशिफल को बताने से पूर्व हम ग्रह स्थिति की जानकारी आपको देंगे कि इस समयावधि में ग्रह स्थिति किस प्रकार की बनी हुई है। उससे पहले हम बात करें मेष राशि की, तो देखिए जातकों, आपके अंदर लीडरशिप क्षमता है, आपके अंदर मनोबल में वृद्धि होती है, आपका मनोबल काफ़ी उच्च होता है, आप शारीरिक रूप से बलवान होते हैं। मेष राशि वाले जातक जीवन में प्रत्येक चुनौती का सामना करते हैं और अपने वाणी के द्वारा किसी भी व्यक्ति का नुकसान जीवन में ये करने से दूर रहते हैं। इनके अंदर क्रिएटिविटी होती है, कॉन्फिडेंस स्तर होता है। किसी कार्य में ये जब इन्वॉल्व होते हैं तो उस कार्य को शत प्रतिशत करने की कोशिश करते हैं, उस कार्य में अपना शत प्रतिशत एफर्ट लगाकर जीवन में चलते हैं। उसके बावजूद भी आपके जीवन में नकारात्मक स्थितियां, कम परिणाम, लगातार मेहनत करने के बावजूद भी कम परिणाम यदि आपको प्राप्त हो रहे हैं, जीवन में खर्च अत्यधिक मात्रा में हो रहा है, बराबर चिंताएं बनी हुई है, स्वास्थ्य में परेशानी यदि आपको हो रही है, मान सम्मान में कमी है, इसके लिए हम आपको कुछ अंत में खास उपाय बताएंगे, जिसको यदि आप करेंगे तो बेहतर संभावनाएं जीवन में जरूर उत्पन्न होंगी। उससे पहले हम यह देख लेते हैं कि ग्रहों के अनुसार किस प्रकार की संभावना इन दोनों महीनों में आपके जीवन में बनने जा रही है, कहां पर आपको सावधानी बरतने की आवश्यकता होगी। तो मेष राशि वाले जातकों, राहु मंगल का अंगारक योग तेरह अप्रैल और मई की हम बात करने जा रहे हैं, तो तेरह अप्रैल तक आपके राशि के धन भाव में बना हुआ रहने वाला है। राहु देव आपके राशि में गोचर में पूरे वर्ष धन भाव यानी सेकंड हाउस में भ्रमण करेंगे। गुरुदेव बृहस्पति और शनिदेव का नीच भंग राजयोग पाँच अप्रैल 2021 तक आपके राशि के दसम भाव में बना हुआ रहेगा। उसमें गुरुदेव बृहस्पति पाँच अप्रैल को आपके राशि के लाभ भाव में चले जाएंगे।
मेजर ग्रह हैं जिनका परिवर्तन नहीं होगा, उसमें केतु आते हैं जो आपके राशि के अष्टम भाव में रहेंगे। सूर्य, शुक्र और बुध ये तीन ग्रह अप्रैल की शुरुआत में आपकी राशि के ट्वेल्थ हाउस यानी व्यय भाव में रहने वाले हैं और मई के महीने में इन तीनों ग्रहों का आपकी राशि के लगन पर स्थिति बनेगी, गोचर होगा। तो आइए अब हम आपको बताते हैं कैसी संभावनाएं बनने जा रही हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं आपके कैरियर और व्यावसायिक जीवन के बारे में। तो मेष राशि वाले जातकों, चूंकि शनिदेव अप्रैल के महीने में काफ़ी अनुकूल स्थितियों में है, शश योग का निर्माण जीवन में कर रहे हैं, आपके राजयोग का निर्माण होने जा रहा है। आपके राशि के स्वामी मंगल देव काफ़ी अच्छी स्थितियों में, अच्छी पोजीशन में विराजमान हैं, जिससे यहाँ पर बेहतर संभावनाएं आपके जीवन में बनती हुई नजर आएंगी। ये दोनों महीने आप जीवन में कुछ नया करने के लिए, क्रिएटिव कार्य करने के लिए काफ़ी उत्सुक रहने वाले हैं। इससे आपका मनोबल काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगा। शनिदेव के दसम भाव में मौजूद होने से आपकी ऊर्जा स्तर काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ रहेगा। यहाँ पर मेष राशि वाले जातकों, अपने आप को आपको संभालने की आवश्यकता तेरह अप्रैल तक रहने वाली है, क्योंकि धन भाव में अंगारक योग का निर्माण होने से वाणी में कटुता उत्पन्न हो सकती है। आप अपनी वाणी के द्वारा लोगों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। उसके पश्चात ये दोनों महीने आपके लिए काफ़ी अनुकूल हैं। इस समयावधि में इन दोनों महीनों में कैरियर में भाग्य का आपको पूर्ण रूपेण साथ मिलता हुआ जीवन में दिखाई देगा। यदि नौकरी से जुड़ी हुई समस्याएं हैं उसके समाप्त होने की संभावना जीवन में बनने जा रही है। व्यापारिक जीवन में संलग्न जातकों के मन में यदि तनाव की स्थिति उत्पन्न थी, वो जीवन में समाप्त होती हुई नजर आने वाली है। व्यापारिक जीवन में यदि आप संलग्न हैं और कोई बड़ा निवेश करने के लिए योजना बना रहे हैं, तेरह अप्रैल तक आपको इंतजार जरूर करना चाहिए। उसके पश्चात ही आप जीवन में कोई निवेश करें। जीवन में यदि आप मल्टीनेशनल कंपनियों में कार्य कर रहे हैं तो बेहतर संभावनाएं जीवन में उत्पन्न होगी। राजनीतिक जीवन में जुड़े हुए जातकों को जीवन में अच्छे अवसर देखने के लिए मिलेंगे। साथ में ऐसे जातक जो लेखन, साहित्य, चिकित्सा, पुलिस, फौज, प्रशासन के क्षेत्रों में संलग्न होकर जातक तैयारी कर रहे हैं या जीवन में जॉब कर रहे हैं, उनके जीवन में बेहतर संभावनाएं देखने के लिए मिलने जा रही है। यहाँ पर मेष राशि वाले जातकों, चूंकि ये आपके जीवन में हर प्रकार के कार्यों को करने का जुनून जागृत हो जाएगा। तेरह अप्रैल के पश्चात आपके सभी तनाव जीवन में समाप्त होते हुए नजर आएंगे, तो बेहतर संभावनाएं दोनों महीने बनने जा रही है। आर्थिक पक्ष से अगर कहा जाए तो ये दोनों महीनों में अगर राशि का धन भाव और राशि का लाभ भाव देखा जाए तो तेरह अप्रैल के पूर्व तक खर्चों में अधिकता देखने के लिए मिलेगी और आर्थिक जीवन में आपको सोच विचार कर निवेश करने के लिए आवश्यकता रहने वाली है। इन दोनों महीनों में धन संबंधी समस्याएं जीवन में समाप्त होती हुई नजर आएंगी। आप अपनी वाणी के द्वारा बेहतर पलों का निर्माण कर पाएंगे, धनार्जन जीवन में करते हुए नजर आएंगे।
यदि Mesh Rashi के आप जातक हैं और नए उद्यम की शुरुआत करना चाहते हैं, उससे पर्याप्त मात्रा में धनार्जन आप जीवन में कर सकते हैं। नया व्यापार आप शुरुआत करके बेहतर संभावनाओं का निर्माण आप जीवन में जरूर कर सकते हैं। आर्थिक लिहाज से अगर कहा जाए तो यहाँ पर अकस्मात धन लाभ होने की संभावना बनती हुई नजर आएगी। राहु जब सेकंड हाउस में होता है यानी धन भाव में होता है तो अकस्मात धन लाभ होने के जीवन में निरंतर संभावनाएं उत्पन्न होती है। आपके राशि में स्वराशिगत होकर राहु देव धन भाव में ही विराजित हैं, जिससे यहाँ पर स्थायी संपत्ति, पैतृक संपत्ति और अकस्मात धन लाभ होने की निरंतर संभावनाएं इन दोनों महीनों में बनती हुई नजर आ रही है। बेहतर कार्य करके आप धन कमाते हुए जीवन में जरूर नजर आएंगे। इन दोनों महीनों में अगर पारिवारिक मामलों में कहा जाए कैसा समय रहने वाला है तो देखिए परिवार में काफ़ी समरसता देखने के लिए मिलेगी। परिवार के सदस्यों का आप काफ़ी सहयोग जीवन में देखने के लिए मिलेगा। परिवार के मामले में ये दोनों महीने काफ़ी खुशनुमा है, काफ़ी खुशियां देखने के लिए जीवन में मिलने जा रही है। परिवार के सदस्यों में संवेदनशीलता का विकास होगा। आप प्रत्येक जिम्मेदारी को निर्वहन करते हुए परिवार के लिए नजर आएंगे। आपकी रुचियों में काफ़ी एकाग्रता उत्पन्न होगी। आप अपने प्रियजनों के साथ घूमने फिरने की योजना इस समय अवधि में बना सकते हैं। इस समय अवधि में परिवार के सदस्यों में धार्मिक कार्यों का आयोजन हो सकता है, परिवार में विवाह हो सकता है या अन्य धार्मिक सम्मेलन हो सकते हैं, जिससे आपके मन में प्रसन्नता देखने के लिए जरूर मिलेगी। तेरह अप्रैल के पूर्व तक परिवार के सदस्यों में कड़वाहट यानी वाद विवाद करने से आपको बचना है। अपने वचन पर मुख्य रूप से ध्यान रखकर चलने की आवश्यकता रहने वाली है। स्वास्थ्य के मामले में अगर कहा जाए तो राशि का छठवां भाव स्वास्थ्य का जिम्मेदार होता है। इस भाव के जो स्वामी बनते हैं वो आपके राशि में काफी अनुकूल स्थितियों में विराजित हैं। तो यहाँ पर अगर कहा जाए तो अप्रैल का महीना उतना अच्छा नहीं कहा जा सकता, लेकिन मई का महीना काफ़ी आपके लिए शानदार और बेहतरीन रहने वाला है। स्वास्थ्य के लिहाज से आपको यहाँ पर ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। मौसम परिवर्तन, मौसम में गर्म गर्मी बढ़ने से आपको कई प्रकार की समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं, जिसमें एलर्जी की समस्या, मस्तिष्क में प्रॉब्लम, घबराहट, ये सारी समस्याएं आपको अप्रैल के महीने में देखने के लिए मिल सकती हैं। इस पर आपको यह सलाह दी जाती है कि पर्याप्त रूप से नींद लेना, भोज्य पदार्थों में शाकाहार पर प्राथमिकता देना उत्तम रहने वाला है। किसी भी प्रकार का मानसिक तनाव मन में लेकर आप ना चलें तो स्वास्थ्य आपका पूर्ण रूप में ठीक रहेगा। हालांकि पूरा वर्ष स्वास्थ्य की दिशा में ज़्यादा उत्तम आपके जीवन में है। किसी भी प्रकार की ज़्यादा समस्या आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी। सावधानी आपको जरूर बचा बनाकर चलना है, क्योंकि यदि आप वाहन चला रहे हैं तो उसमें आप सावधानी जरूर बनाएं।
इस समयावधि में अगर प्रेम और वैवाहिक जीवन के लिहाज से अगर कहा जाए तो इन दोनों महीनों में स्थितियां काफ़ी श्रेष्ठ हैं। प्रेम जीवन आपका काफ़ी उत्तम रहेगा और वैवाहिक जीवन भी आपका काफ़ी खुशनुमा रहने वाला है। प्रेम जीवन में संलग्न जातक बेहतर पलों का निर्माण जीवन में जरूर करते हुए नजर आएंगे और यहाँ पर बेहतर संभावनाएं आपके जीवन में उत्पन्न होगी। वैवाहिक जीवन को सप्तम भाव से देखा जाता है। इस भाव में गुरुदेव बृहस्पति प्रभावी हैं। गुरुदेव बृहस्पति की शुभ दृष्टियां यहाँ पर जा रही है, जिससे वैवाहिक जीवन में अच्छी स्थितियों का निर्माण होने जा रहा है। आपके पार्टनर के साथ काफी नजदीकियां देखने के लिए मिलने जा रही है। रिश्ते में भावनात्मक रूप से एकाग्रता देखने के लिए मिलेगी। आपके बीच में एक नया अनुभव देखने के लिए आपको मिलेगा। जीवन साथी के साथ आप बेहतर पल को बिताने के लिए समर्थ हो पाएंगे। दाम्पत्य सुख काफी ज्यादा जीवन में बढ़ा हुआ इन दोनों महीनों में रहने वाला है। शिक्षा के लिहाज से अगर कहा जाए जातकों, तो इन दोनों महीनों में अगर कहा जाए तो शिक्षा को पंचम भाव से देखा जाता है। शिक्षा भाव में जो शुभ ग्रह हैं, तो अप्रैल का महीना शिक्षा के लिहाज से आपके लिए काफी बेहतरीन है। यदि किसी परीक्षा में आप बैठने के लिए योजना बना रहे हैं तो उसमें आपकी विजय होने की संभावना बनेगी। आपके कर्म का, आपकी मेहनत का पूर्ण परिणाम आपको परीक्षा में देखने के लिए जरूर जीवन में मिलेगा। विद्यार्थियों के लिए समय काफी शुभ रहने वाला है। इस समयावधि में यदि आप शिक्षण संस्थान में संलग्न हैं, शिक्षा ले रहे हैं, उसके बावजूद आपके मन में क्रिएटिविटी विकसित होगी। संगीत, साहित्य, गायन, वादन, नृत्य, इन विधाओं में भी आपकी रुचि जाती हुई नजर आने वाली है। तो यहाँ पर बेहतर पल आप जीवन में जरूर अनुभव करते हुए नजर आएंगे। अब आइए हम आपको बताते हैं कुछ खास उपाय जिसको करके आप बेहतर संभावनाओं का निर्माण कर सकते हैं। तो यदि आप मेष राशि के जातक हैं तो कुछ खास बातों का आपको विशेष रूप से ध्यान जीवन में जरूर रखकर चलना है। सबसे पहला, मेष राशि वाले जातकों, अपने अंदर आपको उग्रता, क्रोध और पर नियंत्रण बनाकर जरूर चलने की आवश्यकता रहने वाली है, क्योंकि क्रोध एक ऐसी वस्तु है यदि क्रोध सकारात्मक दिशा में होता है या सही दिशा में होता है, दरअसल क्रोध को एक एनर्जी कहा जाता है, ऊर्जा कहा जाता है। प्रत्येक व्यक्ति के अंदर यह नहीं होता है। मेष और वृश्चिक राशि में चूंकि दोनों के स्वामी मंगल होते हैं, मंगल को ऊर्जा और साहस का कारक ग्रह कहा गया है, तो इन दोनों राशियों के जातक काफी शारीरिक रूप से बलवान होने के साथ क्रोधी होते हैं। तो आपके अंदर ये चीजें देखने के लिए मिलती है। अक्सर यह देखने के लिए पाया गया है कि मेष राशि के लोग क्रोध आने के पश्चात अपना बहुत अनिष्ट कर लेते हैं। इस पर आपको ध्यान रखकर जरूर चलना है। इसके लिए आपको प्रत्येक दिन ओम अंगारकाय नमः नामक मंत्र का 108 बार जप करना उत्तम रहने वाला है। मंगलवार के दिन लाल वस्त्रों का, लाल कपड़ों का दान कर सकते हैं।
मेष राशि वाले जातकों, आपको निगेटिविटी, नकारात्मक ऊर्जा से आपको दूर रखकर जीवन में रहने की सलाह दी जाती है, तो बेहतर संभावनाएं बनेगी। किसी भी कार्य को यदि आप करने जा रहे हैं और यदि आपको कोई अनुभवी व्यक्ति आपको उचित सही राय दे रहा है, उस राय को आपको जरूर जीवन में लेना चाहिए, क्योंकि मेष राशि के जातक ओवर कॉन्फिडेंस के कारण किसी भी व्यक्ति की बात को जीवन में सुनते ही नहीं है। ऐसी संभावनाओं को आपको निर्माण नहीं करना है। यदि आप मेष राशि के जातक हैं तो आप अपनी की हुई गलतियों से कभी सीख नहीं लेते हैं और दोबारा फिर से वही गलतियां दोहराते हैं। मेष राशि वाले जातकों में यह भी देखने के लिए मिलता है, ये इस राशि के जो जातक होते हैं अपने जीवन में अपनी जिम्मेदारियों से भागने की अक्सर कोशिश जीवन में करते हैं। तो आपको यदि आप जिस उम्र में हैं, जो आपको जिम्मेदारियां प्राप्त हैं, क्योंकि जीवन के पड़ाव में सत सौ वर्ष का जीवन होता है, इसमें बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था और वृद्धावस्था होती है। इसमें जो आपको दायित्व मिला है, यदि शिक्षा के लिए दायित्व आपको प्राप्त है, क्योंकि शिक्षा का समय 25 वर्ष तक का होता है, तो शिक्षण से आपको मुंह नहीं चुराना है, शिक्षा लेनी चाहिए। इससे आपका व्यक्तिगत और जीवन में जरूर विकास होगा। अपने जीवन में आप पुरानी बातों से आपको सीख लेनी है, पूर्व की बातों से आपको मन में नकर निगेटिविटी नहीं उत्पन्न करना है, नकारात्मक स्थितियां उत्पन्न नहीं करना है, अपनी बुरी आदतों को आपको त्यागना है, आलस्य का आपको पूर्ण रूपेण त्याग करके जीवन में जरूर चलना है। क्योंकि इस राशि में यह भी देखने के लिए मिलता है कि ये राशि आलस्य काफी ज्यादा इस राशि में होता है। आपको इस बात पर ध्यान देना है कि आपके अंदर क्या कमजोरी है, उस कमजोरी को दूर करना है, आपके अंदर की जो खूबी है, जो अच्छाई है, उसको बाहर लाना है। अपने अंदर सेल्फ डेवलपमेंट यानी अपने व्यक्तिगत विकास पर आपको जीवन में ज़्यादा फोकस करके चलना चाहिए। कोशिश करें कि हमेशा सकारात्मक वातावरण में रहें तो बेहतर संभावनाएं बनेगी। आइए अब हम आपको बताते हैं धार्मिक उपाय। मेष राशि वाले जातकों, प्रत्येक दिन आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना बहुत ही उत्तम रहने वाला है। इससे बेहतर संभावनाएं जीवन में बनेगी। आपको यह सलाह दी जाती है, अपने राशि के स्वामी यानी मंगल देव से जुड़ा हुआ मंत्र ओम अंगारकाय नमः नामक मंत्र का जप करना आपके लिए उत्तम रहने वाला है। स्वास्थ्य में यदि किसी भी प्रकार की चिंताएं हों, ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधि पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनात् मृत्यो मोक्षीमामृतात्, इस मंत्र का निरंतर जप करना आपके लिए बहुत ही उत्तम रहने वाला है। आपको यह सलाह दी जाती है कि यदि आप खाली समय में हो तो अच्छी किताबें पढ़ सकते हैं, उच्च लो अच्छे महान व्यक्तित्व लोगों की जीवनी आप जरूर पढ़ सकते हैं और अपने जीवन में अध्यात्म से आप जरूर जरूर जुड़ें। धार्मिक जीवन में आप जरूर इन्वॉल्व हों, धार्मिक संस्थानों में आप जरूर जाएं। इससे आपका मन, वचन, कर्म तीनों चीज़ों में सुधार होगा, मन में सकारात्मक ऊर्जा जरूर विकसित होगी।
उम्मीद है ये जानकारी आपको अच्छी लगी। यदि आप आने वाले समय में ज्योतिष, धर्म और राशिफल से संबंधित अन्य वीडियोज को आप देखना चाहते हैं तो इस चैनल से आप जुड़ सकते हैं।